अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम शुरू करने जा रहे हैं Poetry से और ये देखेंगे कि why poetry is important for children. तो हम इसको कम अप करते हैं, पर इससे पहले हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेइंग पढ़ते हैं। वो क्या है? It is written by Simon, it's a very beautiful poet. और साइमन ने Poetry के बारे में कुछ अहम चीज़ें कही हैं। सबसे पहले साइमन ये कहते हैं कि वो नज़में जो हमें याद रह जाती हैं और वो बचपन में हमारी याद की हुई नज़में होती हैं, वो हमारी मेमोरीज़ में नक्श हो जाती हैं। और जब कभी हम उन्हें रिकॉल करते हैं, चाहे हमारे जहन में वो आ जाएं, चाहे हम उन्हें मुंह से बोल रहे हों, चाहे हम उन्हें पढ़ रहे हों, तो बुनियादी तौर पे वो हमारी सोच पे हमेशा हमेशा के लिए एम्बेडेड हो जाती हैं। और जब हम उन्हें अपने सामने लाते हैं और जब हम उन्हें पढ़ते हैं तो वो हमें याद दिलाती हैं कि हम कौन हैं एज अ इंसान, हम कौन हैं जिस चीज़ पे यकीन रखते हैं, हमारा क्या बिलीफ है, हम किन चीज़ों को अच्छा समझते हैं, किन चीज़ों को हम बुरा समझते हैं। They become personal and invaluable things. वो नज़में हमारी पर्सनल एसेट बन जाती हैं जिनकी कोई वैल्यू डिटर्मिन नहीं की जा सकती। They are invaluable. और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, they are like free gifts जो हमारे साथ पूरी ज़िंदगी रहते हैं और हमेशा रहते हैं। आ, ये सिर्फ वही नज़में होती हैं जो हमारी बचपन की याद की हुई होती हैं, अगर हमने उन्हें दिल से याद किया हो, अगर वो हमें बहुत पसंद हो बचपन में, और अगर हम उनको पढ़ते हुए बहुत ही ज़्यादा इंजॉय करते थे। तो they actually remain with us forever. Now important चीज़ जो है आपके जानने के लिए वो ये है कि हमें ये पता होना चाहिए कि प्राइमरी स्कूल में ना सिर्फ पोएम को लर्न करना ज़रूरी है, बल्कि पोएम की रेसिटेशन जो है it is a part of our curriculum. So हम कुछ रिसर्च इंसाइट्स देखेंगे कि वो क्या बताती है कि poetry why it is important for children. Number one, बच्चे Poetry बहुत ही जल्दी याद कर लेते हैं और उनको नज़में बड़ी मज़े से याद हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि वो उसे इंजॉय करते हैं, वो उसके साथ फ़न करते हैं और वो चाहते हैं कि वो नज़मों को पढ़ें और ज़ोर ज़ोर से पढ़ें। Number two, poems that are ingrained in people's memories increase in value through time. और उसकी सबसे अहम वजह ये होती है कि जैसे जैसे वो हमारा वक्त गुजरता जाता है, हमारी यादें ताज़ा होती हैं, हम बचपन को रिकॉल करते हैं, आ, वो नज़में वापस पलट के आ जाती हैं। लेकिन क्योंकि हम बड़े हो रहे होते हैं और हमारी लाइफ के जो एक्सपीरियंसेस हैं, हम हर अपने ज़िंदगी के अगले मोड़ पे उस नज़म को एक अलग तरीके से पढ़ते हैं, अलग तरीके से इंजॉय करते हैं, अलग तरीके से एक्सपीरियंस करते हैं और फिर लफ्ज़ों में दोबारा हम उन नज़मों को बताते हैं अपनी लाइफ एक्सपीरियंसेस के थ्रू कि how they changed and what they are for us now. Important चीज़ ये है कि वो नज़में जो आपकी मेमोरी से निकल जाती हैं और वो अब आपको याद नहीं है, अब वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि उन्होंने आपको एक लिंग्विस्टिक वैल्यू सिखाई है, लिंग्विस्टिक टर्म्स सिखाई हैं जो कि हमारे साथ इनडायरेक्टली हमेशा हमेशा के लिए मेमोरीज में रह गई हैं।
आपको कौन सी नज़में हैं जो याद रह जाती हैं? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आती है वो नज़में जिनके अंदर म्यूज़िक होता है। इसका मतलब है कि अगर हम बच्चों को नज़में याद कराना चाहते हैं तो उसके अंदर म्यूज़िक का एलिमेंट होना बहुत ही ज़रूरी है। इंपॉर्टेंट चीज़ समझने की ये है कि रिसर्च बताती है कि म्यूज़िक का और यानी हमारी बॉडी मूवमेंट्स का और नज़मों का आपस में एक बहुत करीब एसोसिएशन है। और जब हम नज़में पढ़ रहे होते हैं तो बेसिकली उसका इफ़ेक्ट होता है हमारी बॉडी मूवमेंट में। नंबर टू कि जिस वक्त भी हम ज़ोर ज़ोर से नज़में पढ़ते हैं, ऊंची आवाज़ में नज़में पढ़ते हैं, जिसको हम रीड अलाउड कहते हैं, फोनिक्स और ऑडिटरी कंपोनेंट्स जो होते हैं वो सब के सब इंगेज हो जाते हैं, जिसमें हमारी सुनने की कैपेसिटी, उसको सुर में पढ़ने की कैपेसिटी सारी मिल के आपस में चलना शुरू कर देती हैं। आ, वो नज़में हमें याद रह जाती हैं हमेशा के लिए, जिसको हम ओन कर लेते हैं। और एक्चुअली वो किस तरह ओन हो जाती हैं, क्योंकि वो हमारी अपनी नज़म बन जाती है, उसमें हमें अपना रिफ्लेक्शन नज़र आना शुरू हो जाता है। So actually this ownership help to develop a relationship with that poem and poetry forever. Memorize poems जो हैं बुनियादी तौर पे वो आपको लिंक कर देती हैं किन लोगों से, उन लोगों से जिन्हें आप याद रखना चाहते हैं, कुछ इवेंट से, कुछ चीज़ों से। इसलिए आ, वो आपके जहन में वो चीज़ों की मोहब्बत के साथ पोएम्स की मोहब्बत हमेशा मौजूद रहती है। जब कभी हम उन पोएम्स को याद करते हैं तो हमारा जो लिंग्विस्टिक थ्रेड है वो हमें जाके सीधे उस मेमोरी से ज्वाइन कर देता है। आ, क्या तरीके हैं आ, देखने के कि हम पोएम को समझ सकें कि पोएम है क्या। नंबर वन, पोएम एक लिविंग थिंग है, हम पोएम को एक डेड ऑर्गेनिज्म ना समझें। हमें रीसेंट रिसर्च बताती है न्यूरो साइंसेस की कि बुनियादी तौर पे जब हम नज़मों को पढ़ रहे होते हैं या किसी भी आर्ट की फॉर्म में परफॉर्म कर रहे होते हैं, चाहे वो पेंटिंग है, ड्राइंग है, ड्रामा है, तो उसका इफ़ेक्ट ऐसे ही होता है हमारे ऊपर जैसे हम लोगों से मिलते हैं। तो बुनियादी तौर पे learning a poem is like getting to know a person. और जब भी आप किसी को जानना चाहते हैं या समझना चाहते हैं तो वो एक दफ़ा पढ़ने से समझ में नहीं आती, it actually takes long time. Written text with multi modal dimension. So बुनियादी तौर पे जो हमारे पास रिटन टेक्स्ट होता है uh, उसकी मल्टी मॉडल डायमेंशंस होती हैं जो कि हमें पहली दफ़ा पढ़ने में समझ नहीं आती, इसलिए नज़मों को हम पढ़ते भी हैं बार बार, उसके बाद हम सुनते भी हैं। जब सुनते हैं तो हमें कोई नई चीज़ें समझ आती हैं और हम उनको लाउड तरीके से अब आवाज़ बुलंद उसको पढ़ते हैं। जब हम पढ़ते हैं तो we actually get to go some other kind of stuff, we get to know some other kind of stuff. इसीलिए टीचर्स के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि वो बच्चों के साथ पोएम्स को पढ़ें, बाआवाज़ बुलंद पढ़ें, जिसको हम कहते हैं read aloud poems to the class, और this is a part of actually all earlier classrooms. Number three, poem need to read and reflected on many times to reveal themselves. Poems को हमें बार बार पढ़ना पड़ता है। क्यों? क्योंकि वो इंसानों की तरह हैं। जब हम पोएम को पढ़ते हैं तो हम उस इंसान को समझ रहे हैं, उसकी सोच को समझ रहे हैं जिसने वो पोएम लिखी है, और वो पहली दफ़ा समझ में नहीं आती। तो चाहे आ, उसके लिए आपको बच्चों के साथ बैठना पड़े, आपको अपने ग्रुप के लोगों के साथ बैठना पड़े जो वो पोएम्स पढ़ रहे हैं, चाहे आपको अकेले अपने आप से बातें करनी पड़े और समझना पड़े कि वो क्या चीज़ें लिखी गई थी उस पोएम्स में जो आपको बहुत पसंद हैं। तो रिफ्लेक्शन एक्चुअली टेक्स टाइम, और इसके लिए वो कन्वर्सेशन जो आप चाहे अपने दोस्तों से करें चाहे अपने आप से करें खामोशी में, वो कन्वर्सेशन बहुत ज़रूरी है, वो टाइम और स्पेस बहुत ज़रूरी है उस पोएम को समझने के लिए। सो स्टूडेंट्स जितनी Poetry पढ़ते जाते हैं और वैरायटी ऑफ Poetry पढ़ते हैं और सुनते हैं और उसको रिसाइट करते हैं बाआवाज़ बुलंद, आ, उतना उनकी Poetry के लिए अप्रिसिएशन जो है वो बढ़ती चली जाती है और उनकी समझ भी बेहतर होती जाती है।